नमस्कार दोस्तों, happy Study Zone में आपका स्वागत है। और आज हम देखने वाले हैं रीजनिंग के 20 क्वेश्चन। और आपको पता है कि टोटल तीन तीन मार्क्स के पूछे जाने हैं, यानी कि टोटल 60 मार्क्स आपके एग्जाम में पूछा जाना है। JSSC CGL की अगर हम बात करते हैं तो काफ़ी इंटरेस्टिंग और ज़बरदस्त सेशन रहने वाला है। और हाँ, आपको PDF मिल जाएगा टेलीग्राम में। टेलीग्राम का लिंक देखिए कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है, साथ ही साथ देखिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आप happy Study Zone सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है। और आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट होगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आते ही आप एक लाइक कर दिया करिए, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ में। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, अ ब स द तथा य एक ही इमारत के 5 मंजिल में रहते हैं। अ सबसे ऊपर रहता है जबकि द सबसे नीचे दूसरे स्थान पर रहता है। तो देखिए बनाना शुरू करते हैं डायग्राम, पढ़ने से ज़्यादा फायदा नहीं है, एक डायग्राम पहले बनाते हैं। तो क्या कह रहा है कि 5 इमारत हैं, तो ठीक है भाई, 1 2 3 4 5, 5 हमने बना लिया, 5 इमारत हमने बना लिया है, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है कि अ सबसे ऊपर रहता है, मतलब सबसे फर्स्ट वाले मंजिले पे कौन रहता है, तो ये बता दिया है कि अ रहता है, ठीक है भाई, अ हमने रख दिया है, ओके। उसके बाद फिर जबकि द सबसे नीचे दूसरे स्थान पर रहता है, सबसे नीचे, सबसे नीचे ये है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, सबसे नीचे यही है। और नीचे से दूसरे स्थान पर, नीचे से दूसरे स्थान पर कौन रहता है, तो ये बता दिया है कि द रहता है, ठीक है भाई। तो हम ऐसा करते हैं कि यहाँ पर द को बैठा देते हैं, ये लीजिए द को हमने बैठा दिया, ठीक है, ओके। उसके बाद देखिए कि ऊपर अथवा नीचे से गिरने पर स की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होता है, यानी कि ऊपर से नीचे, नीचे से भी काउंट करिए, 1 2 3, ये लीजिए ये वाला पोजीशन देखिए, 1 2 3 1 2 3, यानी कि ये वाला पोजीशन पे जो है वो स बैठा हुआ है, ठीक है, स बैठा हुआ है, क्लियर। मतलब दो स्थान अभी भी खाली है, ये वाला प्लेस पूरा खाली है, ये वाला प्लेस पूरा खाली है, ठीक है। आगे तो कोई इन्फॉर्मेशन दिया ही नहीं है। सबसे नीचे कौन रहता है, अब देखिए यहाँ पर दो प्लेस खाली है, तो हम नहीं कह सकते कि यहाँ पर कौन बैठेगा, यहाँ पर कौन बैठेगा, तो ये डिसाइड किया ही नहीं जा सकता कि यहाँ पर कौन बैठेगा और यहाँ पर कौन बैठेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा हम तय नहीं कर सकते। कर सकते हैं क्या? अगर आप लोग कर सकते हैं तो बताइएगा, हम तो नहीं कर सकते। इसका मतलब ये हुआ कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का उत्तर होगा। जितने भी डी आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं, option number D is correct one. Next question number 2, और ये काफ़ी इजी है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। निम्नांकित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। अब इसमें अल्टरनेट पे थोड़ा आपको ध्यान देना है। जब भी आपको ऐसा मिले तो सबसे पहले एक बार आप अल्टरनेट चेक कर लीजिए कि अल्टरनेट चेक करने से होता क्या है। करिए चेक एक बार। देखिए सबसे पहले आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि ये लीजिए, फिर ये लीजिए, तो यहाँ पर क्या होगा, तो आप ज़रा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ज़ीरो है, ये लीजिए ज़ीरो है, फिर यहाँ पर ध्यान दीजिएगा 1 है, ओके 1 है, यहाँ पर कितना है 8 है, तो आप थोड़ा सा अगर कॉमन सेंस यहाँ लगाएं, ध्यान दें, तो देखिए ये ज़ीरो का अगर हम क्यूब कर देते हैं तो ज़ीरो होगा, वन का क्यूब कर देते हैं तो वन होगा, आठ का क्यूब कर देते हैं मतलब दो का क्यूब कर देते हैं तो आठ होगा। इसका मतलब यहाँ पर तीन का क्यूब वाला ही आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, जितने भी आप सत्ताईस आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी। हालांकि आगे भी आपको एक बार ये ज़रूर चेक करना चाहिए था कि ज़ीरो है, वन है, उसके बाद नाइन है, तो यहाँ पर स्क्वायर चल रहा है, ठीक है, अल्टरनेट। पहले क्या चल रहा है, पहले क्यूब चल रहा है, पहले क्यूब चल रहा है, फिर उसके बाद स्क्वायर चल रहा है, ठीक है, यही सीरीज चल रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन का उत्तर कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर आपको डायरेक्ट कथन देखना है और निष्कर्ष देखना है, इतना पढ़ने की आवश्यकता है नहीं। बताइएगा कि सभी मानव माता पिता हैं, सभी मानव क्या है, सभी ये मानव बना लेते हैं, सभी मानव क्या है, माता पिता है, ठीक है, माता पिता हैं, सभी माता पिता शिक्षक हैं। ओके, ये लीजिए, सभी माता पिता क्या है, शिक्षक हैं। ओके, अब निष्कर्ष देखते हैं कि कुछ शिक्षक माता पिता है, ये लीजिए ये पूरा शिक्षक है और कुछ शिक्षक ये माता पिता है ना, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर वन सही है। कुछ शिक्षक मानव है, ये लीजिए कुछ शिक्षक ये वाला मानव है, तो बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर दो भी सही है, यानी एक और दो दोनों ही सही है। तो ऑप्शन नंबर अब क्या कर सकते हैं, दोनों ही निष्कर्ष निकालते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसका आंसर कर दीजिएगा, बताइएगा ज़रा। फोर का आंसर करने की कोशिश करें। देखिए नीचे दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या का चयन कीजिए, यहाँ पर क्या हो सकता है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए और इसका आंसर आप कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आपको करना है, बताइएगा। तो सिंपल सी बात है, आप देख सकते हैं कि छः और सात तेरह, आठ चार बारह दो बावन, ठीक है, तो बस दोनों को जोड़ लीजिए, तो छः दो आठ है कि ऑप्शन में आठ यूनिट डिजिट दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, आगे चेक ही नहीं करना। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, फाइव नंबर क्वेश्चन देखिएगा ज़रा कि निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह व्हाट के स्थान पर कौन सा अक्षर आएगा, ये आपको बताना है। तो काफ़ी इजी है, ये दो दो जंप किया है। देखिए के, के का ग्यारह होता है, एम का तेरह होता है, फिर पंद्रह होता है, मतलब दो दो जंप किया है। तो सत्रह कित किसका होता है, क्यू होता है, फिर यू के बाद क्या होगा, तेईस होगा, एक ही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, तो डी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। बस दो दो आगे बढ़ना था, ये काफ़ी ईजी है, तो इसमें मुझे नहीं लगता है कि कोई एक्सप्लेन करने की आवश्यकता है। Option number D is correct. Next question का उत्तर करिए, बताएगा कि सूरज नौ दिन पहले सिनेमा देखने गया, नौ दिन पहले, ठीक है, केवल बृहस्पतिवार को सिनेमा देखने जाता है, मतलब जिस दिन वो सिनेमा देखने गया उस दिन बृहस्पतिवार था, तो आज सप्ताह का कौन सा दिन है, आप समझिए ज़रा। मान लेते हैं हम ये आज है, ये आज है, कितना दिन पहले जाता है ये, नौ दिन पहले जाता है। अब देखिए नौ दिन पहले जाता है तो क्या हम भी नौ दिन पहले जाएंगे? नहीं, हम ऐसा करते हैं इसको सात से डिवाइड कर लेते हैं, तो यहाँ पर रिमाइंडर कितना बचेगा, तो आप कहेंगे कि दो बचेगा, दो रिमाइंडर बचेगा। और ये जिस दिन सिनेमा देखता है उस दिन बृहस्पतिवार है, यानी कि आज से दो दिन पहले बृहस्पतिवार है, तो आज कौन सा दिन हो जाएगा? शनिवार हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इजी है ना। हाँ, ऐसे अप्रोच रखेंगे आप जल्दी बना पाएंगे। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, जितने भी बी आंसर कर रहे हैं। चलिए उसके बाद देखिएगा, ये आपका सिक्स नंबर क्वेश्चन था। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिएगा ज़रा, क्वेश्चन नंबर सेवन एक बार देख लीजिएगा। रुक्मणी का परिचय देते हुए विजय ने कहा, क्या कहा? यह मेरी पत्नी के एकमात्र भाई के पुत्र की माँ है। अब देखिए डायग्राम बनाना शुरू करिए। किसने कहा? तो विजय ने कहा। ठीक है, विजय ने कहा, क्या कहा? ये मेरी पत्नी, मतलब मेरी पत्नी मतलब विजय की पत्नी, विजय की पत्नी के एकमात्र भाई, ये लीजिए एकमात्र भाई हमने बना दिया, कि पुत्र, ये लीजिए पुत्र की माँ, पुत्र की माँ कौन होगी? यानी कि इसी का जो वाइफ होगी वही। ठीक है, तो ये हो गया। और यही कौन है? यही है रुक्मणी, क्योंकि किसका परिचय दे रहा है? रुक्मणी का। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ये रुक्मणी हो जाएगा। क्या पूछा है? रुक्मणी के पति, रुक्मणी के पति, रुक्मणी के पति का विजय से क्या क्या संबंध हो जाएगा? तो आपको देख लीजिए साला का संबंध हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर है। ठीक है, चलिए तो ऑप्शन नंबर क्या करेंगे? ऑप्शन नंबर सी, जितने भी कर रहे हैं सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। जितने भी सी आप लोग कर रहे हैं बिल्कुल सही है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर एट, और इसका आंसर कर दीजिएगा। हाँ, इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, एट नंबर क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, वैसे आप खुद भी कोशिश करेगा। सोलह लड़कियों की कतार में जब शिखा बाईं ओर से दो स्थान आगे बढ़ती है तो बाईं ओर से सातवां स्थान हो जाती है, दाएं छोर से उसका प्रारंभिक स्थान क्या था? वेरी इंपॉर्टेंट और काफ़ी ईजी है। देखिएगा ज़रा, इसमें करेंगे क्या, टोटल कितने हैं कतार में? तो आप कहेंगे कि टोटल जो है ना वो सिक्सटीन है। ठीक है भाई, मैंने मान लिया कि टोटल कितने हैं, टोटल सिक्सटीन है। ओके, रहने दीजिए, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए बाईं ओर दो स्थान आगे बढ़ती है, ठीक है, तो वो बाईं ओर से सातवां स्थान हो जाती है। क्या हो जा रही है? सातवां स्थान हो जा रही है, सातवां स्थान हो जा रही है। किस ओर खिसकने पे? आप कहेंगे कि बाईं ओर खिसकने पे, मतलब इनिशियल इसका जो रहा होगा यहाँ ये नाइन्थ रहा होगा। अब समझिए पहले का जो प्रारंभिक स्थान रहा होगा यहाँ हो रहा होगा, तभी तो दो स्थान वो खिसक के सातवें स्थान पर पहुंची। ये ये वाला सेंटेंस आपको ध्यान देना है। ठीक है, तो इनिशियल पहले नौ रहा होगा, तभी बाईं ओर खिसकने के बाद वो सातवें स्थान पे पहुंची होगी। इतना क्लियर हो गया कि ये शिखा का जो पोजीशन है शुरुआत में, और पहले का ही पूछ रहा है कि प्रारंभिक स्थान क्या था, तो प्रारंभिक इसका स्थान जो था वो कितना था? नौवां था। किधर से? लेफ्ट से, तो राइट से आपसे पूछा हुआ है। तो एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, क्या याद रखना है कि left plus right minus one equal to total. ठीक है, बस आप देख लीजिए इक्वल टू टोटल। तो लेफ्ट से कितना है, तो आप कहेंगे लेफ्ट से नौ है, और का वैल्यू नहीं पता, ये निकालना है, माइनस वन है, इक्वल टू टोटल सिक्सटीन दिया हुआ है, बस निकाल लीजिए, क्या हो जाएगा, और नौ में से एक आठ, और सोलह में से आठ जाएगा तो आठ, आठ इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, यानी कि आठवां स्थान था।
ठीक है, एक बार खुद से कोशिश करेगा आपको समझ आ जाएगा। आठवां यानी ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी आंसर कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर भी एट है। नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, इसमें करना क्या है, बस चेक करिए, सिंपल सी बात है, आपको चेक करना ही होगा, राइट, क्या क्या स्टार के स्थान पे होगा। तो ऐसा करते हैं, यहाँ पर माइनस लगा के देखते हैं, यहाँ पर प्लस लगा के देखते हैं और यहाँ इक्वल टू। तो देख लीजिए आप यहाँ पर घटाएंगे तो पंद्रह, पंद्रह और ग्यारह छत्तीस, क्या बात है, ऑप्शन ए ही इसका आंसर हो गया। ठीक है, ऑप्शन ए ही इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, ये आप ज़रा देखिएगा इसमें क्या कर रहा है। तो आप देखिए यहाँ पर ये कि पी से एस की तरफ जा रहा है, यानी कि सोलह से उन्नीस की तरफ जा रहा है, तीन बढ़ रहा है। ए से सी की तरफ बढ़ जा रहा है, दो बढ़ रहा है, पहले तीन बढ़ा फिर दो बढ़ा। फिर आगे देखते हैं आई से एल जा रहा है, फिर तीन बढ़ा, मतलब एक पैटर्न मिल गया कि तीन दो तीन दो आगे बढ़ रहा है, पहले तीन फिर दो फिर तीन फिर दो, ऐसा पैटर्न बढ़ बढ़ता जा रहा है, राइट। तो देखिए इसमें तीन, तो तेईस में तीन क्या हो जाएगा, जेड हो जाएगा, मतलब ये ऑप्शन तो होगा ही नहीं। अब देख लीजिए यहाँ तक आपको एल तक तो बराबर देखने को मिल रहा है, अच्छा वी तक बराबर सब में देखने को मिल रहा है, वी तक आपको सब में देखने को मिल रहा है, यानी कि शुरुआत वाला जो आपको चार है, दो और दो चार, ये आपको सेम देखने को मिल रहा है। ये देखिए उसके बाद क्या होगा, ये दोनों सेम देखने को मिल रहा है, एच एच। अब इसमें तीन बढ़ाएंगे तो क्या हो जाएगा बताइए, दस का सही आंसर क्या होगा, हो जाएगा, सभी को बता दीजिएगा दस का सही आंसर क्या होगा। तो बस सिंपल आप बढ़ाते जाइए, उतना लोड लेने की आवश्यकता नहीं है। तो जेड हो जाएगा, ठीक है, जेड हो जाएगा, कितना बढ़ाएंगे, उसके बाद दो बढ़ाएंगे टी हो जाएगा, फिर तीन बढ़ाएंगे एल हो जाएगा, उसके बाद दो बढ़ाएंगे क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा, फिर तीन बढ़ाएंगे क्या हो जाएगा, तीन बढ़ाएंगे तो एच हो जाएगा, और दो बढ़ाएंगे टी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अभी ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिएगा ज़रा, ग्यारह नंबर क्वेश्चन जिसको आप बना सकते हैं और आपको बनाना भी चाहिए। सभी साबुन क्या है, सभी साबुन स्वच्छ हैं, सभी साबुन क्या है, स्वच्छ हैं, स्वच्छ हैं, ठीक है। सभी स्वच्छ क्या है, गीले हैं, ओके। तो ऐसा करता हूँ, सभी स्वच्छ गीले हैं, ओके। अब देखिए यहाँ पर जो आपके सामने दिया हुआ है निष्कर्ष कि कुछ स्वच्छ साबुन है, कुछ स्वच्छ साबुन है, जी हाँ है, तो ऑप्शन वन सही है। उसके बाद देखिए कोई स्वच्छ साबुन नहीं है, निगेटिव सेंटेंस है ये तो होगा ही नहीं, गलत है। कुछ गीले साबुन है, कुछ गीले साबुन है, हाँ है। सभी गीले साबुन है, सभी गीले कहाँ साबुन है, ये वाला पार्ट तो नहीं है ना, तो ये भी गलत है। एक और तीन सही है। कौन सा ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, एक और तीन, ऑप्शन नंबर बताइए डी इस प्रश्न का उत्तर होगा। जितने भी डी आंसर कर रहे थे डी इज करेक्ट वन, जितने भी डी आंसर कर रहे हैं डी, ठीक है। चलिए ये कौन सा क्वेश्चन था, ग्यारह नंबर। अब देखिए बारह नंबर क्वेश्चन, बारह नंबर क्वेश्चन देखिए ज़रा ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या है।
ये देखिए ये तेरह का मल्टीपल है तो तेरह कम तेरह दस चार, हाँ है बिल्कुल है। उसके बाद देखिए सात पाँच छप्पन आठ सत्ते छप्पन, हाँ ये भी है। ग्यारह देखिए ग्यारह एक अट्ठासी, हाँ ये भी है। नौ देखिए नौ, ये देखिए छः चार दस और एक ग्यारह, ग्यारह नौ से डिवाइड नहीं होगा, तो आप ऐसे भी कर लीजिएगा, तो इसका आंसर आप आसानी से कर सकते हैं कि नौ का मल्टीपल नहीं है एक सौ चौंसठ और डी इस प्रश्न का उत्तर है। तेरह नंबर क्वेश्चन, थोड़ा सा आप इसको टाइम दे के काउंट कीजिए और बताइए इसका आंसर। और थर्टीन नंबर क्वेश्चन में क्या करना है कि आकृति में कितने त्रिभुज है ये आपको बताना है। तो देखिए ऐसा क्वेश्चन जब भी आपको मिल जाएगा तो काउंट करना ही पड़ेगा, इसका कोई शॉर्टकट नहीं है। तो चलिए काउंट करते हैं। तो देखिए एक दो तीन चार, ठीक है, चार तो यहाँ हो गया। अब देखिए चार और एक के पाँच, पाँच और एक छः, सात आठ, मतलब ये वाला पार्ट में आपको आठ देखने को मिल रहा है, राइट। ये वाला पूरा पार्ट में आपको कितना देखने को मिलेगा, आठ यहाँ देखने को मिल गया। इसका मतलब ये वाला पार्ट में भी आपको आठ देखने को मिल जाएगा, मतलब आठ आठ सोलह हो गया यहाँ पर, क्लियर है, आठ आठ सोलह हो गया, ठीक है। उसके बाद देखिएगा सोलह तो एक यहाँ पर सत्रह हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, चौबीस तो यहीं पर हो गया। अब देखिए चौबीस, पच्चीस, ये रहा छब्बीस, ठीक है, उसके बाद छब्बीस सत्ताईस और ये रहा अट्ठाईस, अट्ठाईस तो यहीं हो गया। अब उसके बाद देखिएगा अट्ठाईस के बाद एक यहाँ पर ये उनतीस, ये तीस, ये इकतीस और ये बत्तीस, टोटल कितना मिल गया, बत्तीस मिल गया, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर है, जितने भी बत्तीस आंसर कर रहे हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद फोर्टीन नंबर क्वेश्चन ज़रा देखिएगा, ये तो काफ़ी ईजी है, बताइएगा असमान शब्द कौन से है, तो मैटिस है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्योंकि सारे के सारे प्लानेट हैं, ग्रह हैं, लेकिन ये ग्रह नहीं है, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर कौन सा है बताइए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन करेगा ज़रा। ये देखिए अगर घड़ी में शाम चार बजे हैं तो मिनट और घंटे के सुई कितने डिग्री का कोण बनाएंगी। अब देखिए हम पहले घड़ी बनाते हैं, आपको घड़ी दिखाते हैं। ये रहा घड़ी, ये बजेगा बारह, ये बजेगा छः, ये कितना बजेगा तीन और ये इधर बजेगा नौ, मतलब चार यहाँ बज रहा होगा, ये चार बज रहा होगा, मतलब यहाँ एक दो तीन चार, एक दो तीन और ये चार बज रहा होगा। तो आप क्या जानते हैं, एक चीज़ आपको पता होना चाहिए कि एक मिनट में कितना डिग्री कोण बनता है, बताइए। तो आप कहेंगे कि छः डिग्री का कोण बनता है एक मिनट में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आप जानते हैं ना कि बारह से एक तक पहुँचने में कितना मिनट, पाँच मिनट, तो पाँच मिनट यहाँ, पाँच मिनट यहाँ, पाँच मिनट यहाँ, पाँच मिनट यहाँ, कितना मिनट, बीस मिनट। तो बीस से आप मल्टीप्लाई कर लीजिए तो एक सौ बीस इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा बताइए, ऑप्शन नंबर डी।
ठीक है, चलिए ये वाला क्वेश्चन का आंसर करिए आप लोग और देखिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर क्या होगा, ज़रा ध्यान से देखिएगा। तो अब जरा सा जरा सा ध्यान देखिए, ध्यान दीजिएगा कि पचास और इकतीस कितना होता है, तो आप कहेंगे इक्यासी। इक्यासी लाने के लिए मतलब नौ लाने के लिए इक्यासी में क्या करना होगा, नौ से डिवाइड करना होगा। इसका मतलब ये दोनों को जोड़ के नौ से डिवाइड कर रहे हैं। क्या आगे भी ये सीरीज़ काम करेगा, चेक करते हैं भाई, चेक कीजिए। तो तैंतालीस और ग्यारह को जोड़िए तो कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे कि चौवन आ जाएगा। और चौवन को नौ से डिवाइड करिए छः आ रहा है, मतलब बिल्कुल काम कर रहा है ये तो। इसका मतलब ये इसमें भी काम करेगा ये। तो बासठ और इक्कीस हो जाएगा तिरसठ, तिरसठ में नौ से डिवाइड करेंगे, साथ ही इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं सेवेंटीन नंबर क्वेश्चन और इसका आंसर कर दीजिएगा। ये देखिए इसमें थोड़ा सा आपको ध्यान देना, हल्का सा ध्यान दीजिएगा, समझ आ जाएगा। एक पंक्ति में 25 वृक्ष एक दूसरे से समान दूरी पर लगाए गए हैं। पहले और 25वें वृक्ष की दूरी के बीच कितना दूरी है, तो तीस मीटर है। तीसरे और पंद्रहवें वृक्ष के बीच में क्या दूरी होगी। अब एक चीज़ बताइएगा, एक चीज़ मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि अगर हमने तीन खंबा इस तरीके से खड़ा कर दिया है तो गैप कितना दिख रहा है। इसका मतलब गैप जो दिख रहा है वो दो ही गैप दिख रहा है, ठीक है, इतना आप समझ पाए। इसका मतलब जो गैप है एक से लेके पच्चीस अगर हम खंबा है वृक्ष हैं तो वो दोनों मतलब शुरुआत वाला और लास्ट वाला के बीच में गैप कितना होगा, एक कम होगा। देखिए ना, अगर यहाँ पे खंबा तीन है तो गैप आपको कितना देखने को मिल रहा है, एक ये देखने को मिल रहा है, एक ये देखने को मिल रहा है, यानी कि जितना खंबा है उससे एक कम गैप देखने को मिलता है। इसका मतलब कि यहाँ पर जो आपको टोटल देखने को मिल रहा है पहला और पच्चीसवां के बीच में जो गैप होगा, ये दोनों के बीच में कितना होगा, तो आप कहेंगे कि चौबीस का गैप होगा। इतना समझ गए, इतना समझ गए। मतलब अगर आप एक का गैप निकालना चाहें तो आप ये कह सकते हैं कि अगर टोटल आपके पास कितना है तो आप कहेंगे कि टोटल हमारे पास तीस है, तीस है तो एक का कितना हो जाएगा, तो एक का आप कहेंगे कि बारह हो जाएगा। एक का कितना हो जाएगा बताइए, एक का कितना हो जाएगा बताइए, चौबीस होगा ना, पच्चीस है, पच्चीस वृक्ष है तो चौबीस हो जाएगा, तो तीस बट्टा चौबीस हो जाएगा। कितना क्लियर है। अब देखिए तीसरे और पंद्रहवें के बीच में क्या है, तो पंद्रह में से तीन को कटाइए तो कितना हो जाएगा बारह, बस काट लीजिए आप दो बार में पंद्रह, ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। ठीक है, बी इज करेक्ट वन, जितने भी बी आंसर कर रहे हैं सही है। तो ये था सत्रह नंबर क्वेश्चन। अब देखते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन, बताइएगा अठारह नंबर क्वेश्चन, और एक एक लाइक करते जाइएगा सभी को, और सेशन कैसा लग रहा है ये भी आप बता दीजिएगा। हम डेली मैथ और रीजनिंग आपके लिए ला रहे हैं, रात दिन मेहनत कर रहे हैं, तो फटाफट से आप अगर नए हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो एक एक लाइक कर लीजिएगा, राइट। और अगर आप शेयर कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि कुछ कंट्रीब्यूट करें तो बस आप क्या करें, आप एक शेयर कर दें, इसके अलावा आपसे मुझे कुछ नहीं चाहिए, तो एक एक शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, ओके। तो चलिए एटीन नंबर क्वेश्चन देखिएगा ज़रा, इसमें क्या है कि अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि एन का कितना होता है, फोर्टीन होता है, फोर्टीन, और ये कितना है ट्वेंटी एट है, मतलब सीधे दुगुना है इसका। इसका मतलब इसको भी दो से गुना किया होगा और इसको भी क्या करेगा, दो से गुना कर देगा। तो ऐसा करते हैं, डबल करते चले जाइए, तो डबल करिए तो पी का सोलह दूनी बत्तीस, ए का दो और बारह होता है ना एल का, बारह दूनी चौबीस, और ये कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस। अब देखिए यूनिट डिजिट से हम कर सकते हैं क्या, हाँ कर सकते हैं। देखिए ये ज़ीरो तो इसका कोई मतलब नहीं है, चार दो छः दो आठ एक ही ऑप्शन में है अड़सठ, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर होगा, जोड़ने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, उन्नीस नंबर क्वेश्चन ज़रा देखिएगा एक बार, इसमें क्या करना है, ज़रा ध्यान दीजिएगा उन्नीस नंबर क्वेश्चन को। इसमें क्या करना है कि इधर दाएं तरफ है ना, हाँ दाएं दाएं और इधर रख दिया है दर्पण, आपको बताना है कि इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा। तो इजी है ये, ये वाला इधर आ जाएगा, ये वाला इधर आ जाएगा, ये वाला ऐसे चला जाएगा और ये वाला फिर ऐसे आ जाएगा, ये ऐसे, ये ऐसे। ऑप्शन नंबर बी ही दिख रहा है ना, तो बी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। इजी है, इसलिए मैंने इसमें ज़्यादा समय नहीं दिया है। आखिरी प्रश्न है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, इसका आंसर करिए। देखें क्या है ना कि एक वर्गाकार आपके पास क्या है, कागज़ है, इसको मोड़ दिया गया है और उसके बाद काटा गया है, खोलने पर कैसा दिखाई देगा, इसको थोड़ा सा नज़दीक करता तो ज़्यादा बढ़िया दिखता, तो यहाँ भी दिखेगा, यहाँ भी दिखेगा, फिर से जब ये खुलेगा तो यहाँ भी दिखेगा, यहाँ भी दिखेगा, ठीक है। फिर और कहाँ दिखेगा, यहाँ भी दिखेगा, यहाँ भी दिखेगा, और ये वाला जो है वो एक ही जगह पे दिखेगा, ठीक है। तो चार मतलब तिरछा वाला चार आपको किस में देखने को मिल रहा है, ये वाला में देखने को मिल रहा है, ठीक है। यही इसका सही आंसर हो जाएगा। जितने भी आप क्या आंसर कर रहे हैं, सी इस प्रश्न का उत्तर कर रहे हैं, सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। So option number C is correct one, जितने भी सी आंसर कर रहे हैं। इस तरीके से आज का सेशन हमने कंप्लीट कर लिया है। सेशन कैसे लगा एक बार ज़रूर सभी को बता दीजिएगा, क्योंकि ज़बरदस्त मेहनत लगती है। और नए अगर हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आपने लाइक नहीं किया है तो एक एक लाइक करके ही चाहिएगा, ठीक है। किस टॉपिक पे और आपको कन्फ्यूज़न हो रहा है एक बार कमेंट करिएगा ताकि हम उस टॉपिक पर भी वीडियो बना पाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।